जूम करके लीजिए, इसको लीजिएगा पूरा एक, ठीक है, लास्ट तक। On the spot 24 digital platform में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। झारखंड की राजधानी में जो शुक्रवार को उपद्रव हुआ और इस दौरान जो है काफ़ी गंभीर घटनाएं घटी और कई लोग घायल हो गए, पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं, पत्रकार घायल हुए और लोगों की जो मानसिक स्थिति है वो काफ़ी जो है बिगड़ चुकी है। झारखंड में इस प्रकार की पहली बार घटनाएं हुई है कि जो एक विशेष समुदाय के द्वारा बड़े ही मतलब जो है भीषण अवस्था में पथराव किया गया और लोगों को चोटिल किया गया। ये आप देख रहे हैं जहां हम खड़े हैं, ये रांची का हृदय स्थली अल्बर्ट एक्का चौक से लेकर के आपका ओवर ब्रिज तक का जो इलाका है वो हृदय स्थली कहा जाता है। ये मेन चौक है झारखंड की राजधानी का, ये बीच इलाका कहा जाता है। और यहाँ पर जिस प्रकार से शुक्रवार को एक विशेष समुदाय के द्वारा जो है घटना घटी और पथराव हुआ, पथराव होने के बाद जो है लगभग रांची की पूरी शांति व्यवस्था बिगड़ गई और इस दौरान जो है कई पुलिसकर्मी और अधिकारी घायल हो गए जिनके सर फट गए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि झारखंड में जो घटनाएं हुई है क्यों हुई है, इसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली के प्रवक्ता नूपुर शर्मा के द्वारा पैगंबर मोहम्मद साहेब पर दिए गए बयान के बाद लगातार देश भर में बवाल हुआ और इस बवाल के दौरान जो है देश भर के कई शहरों में प्रदर्शन किया गया। इस प्रदर्शन के दौरान जो है शुक्रवार को लगभग 1:45 में रांची के एक जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनके द्वारा कॉल किया गया था कि मोहम्मद साहेब पर जो बयान बीजेपी नेता के द्वारा दिया गया है इसके विरोध में हम लोग प्रदर्शन करेंगे। प्रदर्शन शांतिपूर्ण को जो है बात करने की कही गई थी कि शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करेंगे, लेकिन 2 बजे के बाद जो है भीड़ जुटना जो है यहाँ से कुछ ही दूरी पर जो एकरा मस्जिद है वहाँ पर भीड़ जुटी। जुटने के बाद जो है धीरे धीरे जो है भीड़ जो है बढ़ती चली गई और इतनी उग्र भीड़ हो गई कि वह जो है एकरा मस्जिद से लेकर के जो है भीड़ चलना शुरुआत हुई और मेन रोड जो है फराईलाल चौक के पास आने लगी। लेकिन इसी बीच जो है पुलिस जो कम व्यवस्था में थी, जैसे ही पुलिस को महकमे को जानकारी मिली उसके बाद जो है लगातार जो है पुलिस प्रशासन जो है काफ़ी जो है बल को जो है यहाँ पर भेजी, लेकिन तब तक जो है देर हो चुकी थी और लगभग 10,000 से ऊपर की संख्या में एक समुदाय विशेष ने इसी मंदिर के पास जो है आकर के जो है जमकर पथराव किया और यहाँ पर पुलिस जो है रोकने का प्रयास की, लेकिन इस दौरान जो है रोकने के दौरान जो है भीड़ के द्वारा पत्थर चलाया गया और पत्थर चलाने के बाद जो है सिटी एसपी और रांची के जो एसएसपी है वो घायल हो गए हैं, जिसके बाद से जो है पुलिस ने लाठीचार्ज किया। लाठीचार्ज करने के बाद जो है वो और भीड़ उग्र गई और पूरी तरीके से भीड़ ने इस पूरे क्षेत्र को रण क्षेत्र में तब्दील कर दिया। और रण क्षेत्र में तब्दील करने के बाद कई जगह पर आगजनी की व्यवस्था जो उन्होंने कई दुकानों में आग लगा दी है, कुछ ठेलों में आग लगा दी है, पूरे तोड़ फोड़ उन्होंने मचाया। लगभग एक दर्जन गाड़ी जो है तोड़े गए हैं, कार के शीशे को तोड़ के चकनाचूर कर दिया गया है, बाइक भी तोड़ी गई है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि इतनी भीड़ उग्र क्यों थी, इसके पीछे क्या कारण था, कौन से वो लोग हैं जिन्होंने रांची की शांति व्यवस्था में खलल डाला और जो घटनाएं शुक्रवार को घटी उस घटना के पीछे कौन कौन से लोग हैं, वो सबसे बड़ी बात है। आप देख सकते हैं कि पुलिस जो है लगातार जो फ्लैग मार्च कर रही है, आप देखते रहिए ऑन the spot. अभी जो है पुलिस जो है पूरी तरीके से लगातार जो है शांति व्यवस्था बनाए रखने के उद्देश्य से लगातार जो है आप देख सकते हैं कि पुलिस जो है लगातार जो है पूरी तरीके से एक प्रकार से फ्लैग मार्च कर रही है और फ्लैग मार्च के दौरान जो है लगातार जो है शांति व्यवस्था बनाए रखने का कार्य कर रही है। आप देख रहे हैं
पटना से अभी जितना
सबसे बड़ा सवाल है शांति
इतना दिन आपका जीतने का कारण यही था।
लगातार जो है
यही
फ्लैग मार्च कर रही है लगातार जो है
नेता कहीं ना कहीं मिल रहा है।
फ्लैग
देखने का सब देखता है, सब लोग देखता है, कौन नहीं देखता है?
और लगातार जो है आप
इसको रिकॉर्ड कर लीजिए ना,
लगातार जो है शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए लगातार कार्य कर रही है, लगातार कार्य कर रही है।
बोले विजुअल रिकॉर्ड कर लीजिए ना।
और
आपको तो आवाज नहीं जा रहा है।
व्यवस्था को बनाए रखने का उसका अधिकारी द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं उसका पालन। यहीं से ले लीजिए ना, यहीं से आ जाएगा ना। आप दूर जाइएगा तो फिर जो है आवाज़ दिक्कत होता है ना। देख रहे हैं कि शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए लगातार जो है फ्लैग मार्च किया जा रहा है। पुलिस के जवान और उनके अधिकारी जो है लगातार जो है रांची की सड़कों पर उतरे हैं। और जो भी शुक्रवार को घटना हुई है, घटना होने के बाद जो शांति व्यवस्था बिगड़ी है रांची में, उसका जो है जो शांति व्यवस्था में खलल पड़ा है उसको सुधारने के लिए पुलिस की टीम जो है फ्लैग मार्च कर रही है। आप देख सकते हैं कि रैपिड एक्शन फोर्स के जो भी लोग हैं वो अपने अपने वाहन के साथ चल रहे हैं और जो भी शांति व्यवस्था है उसको बनाए रखने का जो है प्रयास कर रही है।
प्रदर्शन के दौरान जो घटनाएं होती है उसमें जो उपद्रवी हैं वो घटना के कैसे अंजाम देते हैं, ये एक साइकोलॉजी वाली बात है जिसको समझने का लोगों को समझना पड़ेगा कि भीड़ का जो माइंडसेट होता है वो किसी एक रूप में कन्वर्टेड नहीं होता है और कन्वर्टेड नहीं होने के कारण हर भीड़ में शामिल व्यक्ति सोचता है कि जो भी हम घटना को अंजाम दे रहे हैं वे दूसरे के बिहाफ में वो अंजाम दे देते हैं कि वो नहीं फंसेंगे। और इस कारण अक्सर भीड़ में जो होते हैं, जो भी शरारती तत्व होते हैं, वो घटना को अंजाम दे करके निकल जाना चाहते हैं। भीड़ में अक्सर लोग जो है उपद्रवी होते हैं और सबसे बड़ा सवाल है कि घटना में जो शामिल लोग होते हैं वो शरारती तत्व होने के कारण जो है भीड़ में घुस करके बड़ी घटना को अंजाम देने के बाद साफ तौर पे निकल जाते हैं और जो भी उसमें शामिल हैं वो दूसरे के ऊपर थोप करके निकल जाते हैं। तो भीड़ का कोई तंत्र नहीं होता है, वो एक प्रकार से एकदम निर्बाध रूप से चलती है। वो जो भी घटनाएं को अंजाम देती है उसमें वह स्वयं सोचते हैं कि मेरे द्वारा जो घटना का अंजाम दिया गया है वह दूसरे व्यक्ति को का भुगतना पड़े। और यही कारण है कि अक्सर भीड़ तंत्र जो है हावी हो जाती है, किसी का नियंत्रण नहीं रहता है और अनियंत्रित होने के कारण बड़ी घटना को अंजाम देते हैं। इसी कारण है कि देश भर में लगातार भीड़ को निकालकर इस प्रकार की सुनियोजित तरीके से घटना को अंजाम दिया जा रहा है। और जो भी घटनाएं वर्तमान में देश में घट रही है, पैगंबर मोहम्मद साहब के ऊपर जो दिए गए बयान हैं उनके बाद से देश भर में प्रदर्शन हुआ है और इस प्रदर्शन के दौरान खासकर रांची में पहली बार जो है इतना उग्र प्रदर्शन हुआ और 2 लोगों की जानें चली गई है, एक दर्जन से लोग घायल बताए गए हैं। यहाँ तक कि जो CTSP है, SSP है और कई पुलिस पदाधिकारी गंभीर रूप से घायल हो गए हैं और उन घायलों का इलाज रिम्स में किया जा रहा है। पदाधिकारियों का भी बेहतर इलाज के लिए प्रशासन लगातार जो है हॉस्पिटल में भर्ती कराई है, उनका किया जा रहा है। लेकिन रांची की जो शांति व्यवस्था बिगड़ी है, इसमें किन लोगों का योगदान है, कौन कौन से लोग जो है इस व्यवस्था में बिगाड़ने के माहौल में उन्होंने काम किया है, यह एक बड़ा प्रश्न है। और प्रशासन इस पर जो है क्या कार्रवाई करती है, किन किन लोगों पर FIR करती है, कितने लोग की गिरफ्तारी होती है। सबसे बड़ा सवाल है कि जहां भी देश भर में प्रदर्शन हुए सभी शरारती तत्व और जो उपद्रवी थे उनको गिरफ्तार किया गया, लेकिन रांची में अभी तक किसी की गिरफ्तारी की पुष्टि नहीं हुई है। सूत्रों के अनुसार बहुत से उपद्रवी और जो उसमें शामिल हैं उनको हिरासत में लिया गया है, लेकिन प्रशासन के द्वारा अभी तक किसी प्रकार की कोई गिरफ्तारी की पुष्टि नहीं की गई है।
और घटना के बाद जो जांच कमेटी मुख्यमंत्री के द्वारा बनाया गया है, यह जांच कमेटी कैसे जांच करती है और किनको जो है क्या क्या इसमें बिंदु से निकल कर सामने आती है कि घटना में कौन कौन से लोग शामिल थे और उनका क्या मकसद था, क्योंकि बंदी के बाद जो है घटना को एक सुनियोजित तरीके से अंजाम दिया गया था और पूरा रांची को जो है पूरी तरीके से अशांत करने का एक प्लान बनाया गया था। तो अब अशांति के व्यवस्था में पुलिस प्रशासन चौकस है और लगातार आपने देखा कि फ्लैग मार्च जो है किया जा रहा है और पूरी तरीके से पूरे रांची शहर में 144 लगाई गई है, जिससे कि कोई भी व्यक्ति असामाजिक तत्व सड़क पर निकलकर प्रदर्शन ना कर सके। आप देखते रहिए ऑन the spot 24 Ranchi से शुभेंदु पंडित, रितु सिंह के साथ।